नमस्कार दोस्तों, दिल्ली बॉर्डर पर पिछले दो ढाई महीनों से किसान आंदोलन के नाम पर हो रहे हुड़दंग में भी यह बात बहुत जोर शोर से उछाली जा रही है कि सरकार ने देश के Airport Adani को बेच दिए और अब किसानों की जमीन पर Adani का कब्जा कराने की तैयारी कर रही है। बहुत दिनों से कई लोग भी यह सवाल और इस आरोप का जवाब मुझसे पूछ रहे थे, अतः मुझे लगा कि इस सवाल का जवाब देने का यही सबसे सही टाइम है। आइए जानते हैं कि सच क्या है। तो सबसे पहले बात उस मुंबई एयरपोर्ट की जिसे Adani को बेच देने का आरोप मोदी सरकार पर तब लगा जब पिछले साल सितंबर में हुए एक सौदे में Adani की कंपनी adani airport holdings limited को मुंबई एयरपोर्ट की 74% हिस्सेदारी बेच दी गई। इस सौदे पर जमकर यह शोर मचा, हुड़दंग हुआ कि मोदी सरकार अब देश के Airport Adani को बेच रही है। घोर आश्चर्य एवं शर्म का विषय यह है कि सबसे ज्यादा यह शोर और हुड़दंग कांग्रेस मचा रही है। उसके प्रवक्ता आज भी चीख चीख कर यह आरोप लगाते रहते हैं। उससे भी अधिक आश्चर्य एवं शर्म का विषय यह है कि न्यूज चैनलों पर जब यह शोर और हुड़दंग होता है तो एंकर या एडिटर चुप्पी साधकर बैठे रहते हैं। मैं यह बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इस सौदे का तथ्य और सत्य यह है कि मई 2014 में जब मोदी सरकार सत्ता में आई उस समय मुंबई एयरपोर्ट में जीवीके ग्रुप की हिस्सेदारी 50.5% थी, बिडवेस्ट कंपनी की हिस्सेदारी 13.5% और airport company of South Africa की हिस्सेदारी 10% थी। यानी मई 2014 में मुंबई एयरपोर्ट की कुल 74% हिस्सेदारी निजी क्षेत्र के पास ही थी। उसे यह हिस्सेदारी यूपीए सरकार 2006 में ही बेच चुकी थी। केवल 26% हिस्सेदारी भारत सरकार के पास अर्थात एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India के पास थी। पिछले साल सितंबर में Adani ने जो 74% हिस्सेदारी खरीदी है वो हिस्सेदारी उसने उस जीवीके ग्रुप, बिडवेस्ट कंपनी और airport company of South Africa से ही खरीदी है, जिन्हें यह हिस्सेदारी यूपीए की सरकार बहुत पहले 2006 में ही बेच चुकी थी। अब आप खुद यह तय करिए कि क्या मोदी सरकार देश के Airport Adani को बेच रही है, क्योंकि यह कहानी केवल मुंबई एयरपोर्ट की ही नहीं है। देश के जो चार प्रमुख एयरपोर्ट दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, बेंगलोर है, उनमें से बाकी तीन की कहानी भी बिल्कुल ऐसी ही है। मई 2014 में जब मोदी सरकार सत्ता में आई उस समय दिल्ली एयरपोर्ट में जीएमआर ग्रुप की हिस्सेदारी 64%, फ्रापोर्ट एजी की हिस्सेदारी 10% थी, यानी कुल 74% हिस्सेदारी निजी क्षेत्र के पास थी। उसे यह हिस्सेदारी यूपीए सरकार 2006 में ही बेच चुकी थी। केवल 26% हिस्सेदारी भारत सरकार के पास अर्थात एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ India के पास थी।
मई 2014 में जब मोदी सरकार सत्ता में आई, उस समय हैदराबाद एयरपोर्ट में जीएमआर ग्रुप की हिस्सेदारी 63 परसेंट, मलेशिया एयरपोर्ट होल्डिंग्स की हिस्सेदारी 11 परसेंट थी, यानी कुल 74 परसेंट हिस्सेदारी निजी क्षेत्र के पास थी। उसे यह हिस्सेदारी यूपीए सरकार दिसंबर 2004 में ही बेच चुकी थी, अर्थात केवल 26 परसेंट हिस्सेदारी भारत सरकार के पास थी, जिनमें से 13 परसेंट हिस्सेदारी अब तेलंगाना सरकार के पास है। मई 2014 में जब मोदी सरकार सत्ता में आई, उस समय बेंगलोर एयरपोर्ट में जीवीके ग्रुप की हिस्सेदारी 43 परसेंट, सीमेंस प्रोजेक्ट वेंचर्स की हिस्सेदारी 26 परसेंट तथा फ्लूगाफेन ज्यूरिख एजी लिमिटेड की हिस्सेदारी 5 परसेंट थी, यानी कुल 74 परसेंट हिस्सेदारी निजी क्षेत्र के पास ही थी। उसे यह हिस्सेदारी कांग्रेस की यूपीए सरकार जुलाई 2004 में ही बेच चुकी थी। केवल 26 परसेंट हिस्सेदारी भारत सरकार के पास अर्थात एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के पास थी। यह कहानी बता रही है कि देश के चार सबसे बड़े और प्रमुख एयरपोर्ट की तीन चौथाई हिस्सेदारी यूपीए सरकार बरसों पहले बेच चुकी थी, लेकिन यह कहानी बहुत लंबी है, इसलिए बाकी कहानी फिर किसी दिन किसी अगले वीडियो में बहुत जल्दी बताऊंगा। फिलहाल इतना जान लीजिए कि मोदी सरकार को मई 2014 में यूपीए की सरकार जिस एयर इंडिया को सौंप कर गई थी, उसकी नेटवर्थ उस समय लगभग पचास इक्यावन हजार करोड़ थी और उस पर कुल कर्ज लगभग तिरपन चौपन हजार करोड़ का था तथा उसे हर वर्ष उसे लगभग साढ़े पांच हजार करोड़ का घाटा हो रहा था। अभी के लिए बस इतना ही। Thank you very much. जय हिंद।